हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले आधार कार्ड भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बम्पर भर्ती आ चुकी है आपकी UIDAI department के अंदर। दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस वैकेंसी के लिए सैलरी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड करवाई जा रही है। दोस्तों सरकारी विभाग में नौकरी करने का सुनहरा मौका है, महिला पुरुष सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट दोस्तों इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाते हैं, उसके बाद में आपको नोटिफिकेशन बताने वाले। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। तो दोस्तों इस वैकेंसी की अगर आप यहाँ पे अपडेट जानना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना पड़ेगा, जो कि वेबसाइट आपकी रहेगी uidai.gov.in पे। उस पर आने के बाद दोस्तों आपके पे वर्क विथ UIDAI आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और नीचे यहाँ पे आपको डेपुटेशन और कॉन्ट्रैक्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपके पास यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी आ जाएगी। यहाँ पे मुंबई, लखनऊ, दिल्ली, यहाँ पे बहुत जगह पे आपके हैदराबाद, काफ़ी जगहों पे दोस्तों आपकी वैकेंसी निकली हुई है। तो पूरा डिटेल में हम बात करेंगे इस वैकेंसी के लिए, तो यहाँ पे जरूर आवेदन करिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको हम पीडीएफ बता देते हैं।
तो दोस्तों ये रहा आपका official notification planning commission department की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि आधार कार्ड के अंदर आपकी जो वैकेंसी निकली है वो 17,525 पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। लास्ट डेट दोस्तों आपके 23 सितंबर रहने वाले, उसके पहले पहले आपको आवेदन करना पड़ेगा। दोस्तों ये वैकेंसी जो आपकी निकली है कंप्यूटर ऑपरेटर और कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के पदों पे आपकी निकली है। दोस्तों इस वैकेंसी को निकालने का मतलब ये रहा कि आजकल जो ऑनलाइन आधार कार्ड जनरेट किए जाते हैं, आपकी जो कंप्लेंट होती है आधार कार्ड से रिगार्डिंग, वो सारी कंप्लेंट्स आपके ऑनलाइन सुनी जाती है। तो इस रिगार्डिंग ये वैकेंसी आपके यहाँ पे निकाली गई है। दोस्तों इस वैकेंसी में पहले ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का यहाँ पे कुछ यहाँ पे मामला चल रहा था हाईकोर्ट के अंदर, लेकिन अब यहाँ पे मामला सुलझ गया और आपकी वैकेंसी रिलीज कर दी गई है। अब बहुत ही जल्दी आपके आवेदन स्टार्ट होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि इस वैकेंसी के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है वो यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बारहवीं पास रखा गया है, यहाँ पे कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के लिए भी बारहवीं पास रखा गया है। तो दोस्तों ये दो पदों पे आपकी वैकेंसी निकली है और सत्रह हज़ार से ज़्यादा पदों पे आपकी वैकेंसी है। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों सेंटर की वैकेंसी ही है। आगे दोस्तों हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। तो आपको बता दूं कि आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद में आपकी आपका यहाँ पे टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट भी लिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे फोर्टी परसेंट लाना जरूरी है हिंदी और इंग्लिश दोनों सेक्शन में। बाद में दोस्तों हम बात करेंगे आपकी एज लिमिट की। तो आपको बता दूं कि यहाँ पे फोर्टी साल, चालीस साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होना चाहिए। मिनिमम अठारह साल रखी गई है, मैक्सिमम चालीस साल। इसके अलावा भी एस सी एस टी के लिए दोस्तों पाँच साल का, ओबीसी के लिए तीन साल का, यहाँ पे पीडब्ल्यूडी के लिए दस साल का यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है एज रिलैक्सेशन का। दोस्तों अप्लाई कैसे करना है तो 22 अगस्त से आपके आवेदन स्टार्ट होने वाले, लास्ट डेट आपके यहाँ पे 23 सितंबर रहेगी, उसके पहले पहले आपको आवेदन करना पड़ेगा। दोस्तों ऑनलाइन ही आपको आवेदन करना पड़ेगा, पूरा स्टेप मैं आपको आवेदन करके बता दूंगा। इसके बाद में हम डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। रिसेंट फोटोग्राफ चाहिए होगा, सिग्नेचर और यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फीस दोस्तों इस वैकेंसी के लिए यूआर, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए साढ़े चार सौ रहेगी। एस सी एस टी और यहाँ पे जो यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उसके लिए ढाई सौ रुपये आपके चार्ज रहेगी। तो दोस्तों ऑनलाइन ही आपको आवेदन करना पड़ेगा। तो ये वैकेंसी आपके आधार कार्ड डिपार्टमेंट में आपकी वैकेंसी है दोस्तों, इस वैकेंसी के लिए जरूर आवेदन करेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में। धन्यवाद दोस्तों।